पुराने भाजपाइयों को स्वर्गीय राजेंद्र कुमार गुप्त फिर एक बार याद आए। जनपदवासियों को भी उनकी कमी खली। जैसे ही उत्तर प्रदेश भारतीय जनता पार्टी ने प्रदेश पदाधिकारियों, उपाध्यक्ष, महामंत्री, मंत्री व कोषाध्यक्ष के नामों की सूची जारी की, जो सोशल मीडिया पर वायरल होने लगी। सीतापुर के लोग सूची पर नजरें गड़ा दिए कि उनके जनपद का भी नाम कहीं न कहीं होगा, कोई न कोई पदाधिकारी बना होगा। लेकिन 75 जिलों वाले प्रदेश के 27 जनपदों का नाम तो दर्ज था, पर सीतापुर का नाम कहीं नहीं दिखा। जबकि एक जमाना राजेंद्र जी का हुआ करता था, वह प्रदेश अध्यक्ष के पद को भी सुशोभित करते थे। मुख्यमंत्री बनने की दौड़ में भी उनका नाम चलता था। एक पुराने भाजपाई से नहीं रहा गया और वह बोलने से नहीं चूके। वह कहते हैं कि ठीक ही हुआ दल बदलुओं को पदाधिकारी नहीं बनाया गया। हालांकि भाजपा ने सीतापुर के दो सांसदों को पहले से ही पदाधिकारी बना रखा हुआ है। इनमें सीतापुर से सांसद राजेश वर्मा पिछड़ा वर्ग मोर्चा और मोहनलालगंज से सांसद डॉक्टर कौशल किशोर अनुसूचित मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष हैं। भाजपा ने प्रदेश पदाधिकारियों की जो सूची जारी की है, उनमें बनारस, नोएडा, लखनऊ, मेरठ, कानपुर, बलिया, मुरादाबाद, बहराइच, आजमगढ़, हाथरस, शाहजहांपुर, अमेठी, प्रतापगढ़, कन्नौज, लखीमपुर, बाराबंकी, संत कबीर नगर, बस्ती, गाजीपुर, बुलंदशहर, आगरा, चित्रकूट, फर्रुखाबाद, गोरखपुर, प्रयागराज, अलीगढ़, बरेली जनपद के पदाधिकारी बनाए गए हैं। इनकी जाति व वर्ग का भी विवरण दिया गया है।
खबर आपकी, नजर हमारी। देखते रहिए eye India.